गुद मॉर्निंग चिल्रेन चिल्रेन अभी कोरोना बहुत वहल रहा है तो आपको अपना ध्यान रखना है सेफटी रखनी है और समर सीजन भी स्टार्ट हो गया है तो गर्मी में थोड़ा बचके रहना और थंडी-थंडी चीजे लेना जूस पीना, ओके नौ टेक यूर बुक नंबर येट एड़ ओपन पेज नंबर सिक्स्टी सी, तो ड़ेड़ वी विल डू टिक एंड सर्कल ओके टिक दा फार्म अनिमल्स एंड सर्कल दा वाइल्ड अनिमल्स हमें क्या करना है आपे जो farm animals है उन पे हमें tick करना है और जो wild animals है उसके हमें circle करना है वाइल jan Marc ॉ जिंगल में रहते हैं फॉरस्ट में और जो farm animals आपको पता है ना चलो next देखो यह क्या है what is this god are God क्या है farm animal के यह हमारे आसपस भी हमें दिखती है यह जंगल में नहीं रहती है, so इसको हम क्या करेंगे, tick okay, next which animal is this tiger कौन सा animal है ये, tiger tiger कहां रहता है yes, जंगल में रहता है तो ये क्या है, एक wild animal है ये हमें खा भी सकता है तो tiger कहां रहता है, जंगल में रहता है, इससे हमें खत्रा है ये खा जाता है लोगों को, तो ये एक wild animal है, तो हम इसको क्या करेंगे, circle, ये एक जंगली जैनिवर है, हम इसको circle करेंगे, next, lion, yes, आप तो सब जानते ही हो, ये lion है ना, lion भी का रहता है, ये भी जंगल में रहता है, ये भी एक wild animal है, हाना, सब को डर लगता है ना, lion से, ये भ हमारे आसपस नहीं रह सकता, next, which animal is this, cow, yes, cow तो आप सब में देखी है, क्योंकि हमारे घर के आसपस भी हमें दिखती है, ये फार्म में रह सकती है, तो हम इसको क्या करेंगे, take it, okay, next, horse, horse कौन सा animal है, ये एक फार्म अनिमल है, ये फार्म में रहता है ना, so we will take it, next, which animal is this, yes, this is elephant, elephant क्या है, wild animal है, और हमारे आसपस बहुत कम दिखता है, बहुत कम, okay, कभी-कभी दिखता है, बहुत कम दिखता है, but mostly ये जंगल में रहता है, तो ये कौन सा animal है, wild animal, तो हम इसको क्या करेंगे, circle, इस तरह से children आपको farm animal and wild animal को find out करना है, identify करना है, और tick करना है, और circle करना है, okay children, keep practicing, bye, take care.